हेलो welcome, मैं हूं तौसीफ़ और आप देख रहे हैं billi4you। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल को wireless mouse में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। चाहे कोई भी मोबाइल हो, you know iPhone हो, android हो, windows हो, कोई भी मोबाइल हो, उसे wireless mouse में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। खैर चलिए देख लेते हैं कि कौन-कौन सा एप्लीकेशन हमें डाउनलोड करने की ज़रूरत होगी और इसका इस्तेमाल हम लोग कैसे करेंगे। ओके, तो चलिए सबसे पहले इसके लिए हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा अपने मोबाइल में। तो प्ले स्टोर ओपन कीजिए और सर्च कीजिए remote mouse. एक्चुअली इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से आप उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, remote mouse. और आप इसका लोगो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली इंस्टॉल, एक्सेप्ट, ओके चलिए मैं इसे ओपन करता हूँ। ओके, उसके बाद सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा अपने computer में। remote mouse डॉट नेट के ऊपर जाइए और एक एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, सर्वर डाउनलोड कीजिए और उसके बाद आप इसे कनेक्ट कर पाएंगे। तो चलिए अपने लैपटॉप में चलते हैं और इसे डाउनलोड करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं remote mouse डॉट नेट के ऊपर हूँ मैं और यहाँ पे गेट नाउ का एक बटन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप देख सकते हैं किस चीज़ के लिए आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड remote mouse app, आप यहाँ पे iphone, windows, उसके बाद android सभी के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। एंड then यहाँ पे है सर्वर, आपको डाउनलोड करना है तो सर्वर आप यहाँ से windows के लिए डाउनलोड कर सकते हैं, windows 10, mac के लिए। तो यहाँ पे windows के लिए मैं डाउनलोड करूँगा और ये एक एम बी की फ़ाइल है, तो बहुत ही आसानी के साथ आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके सिंपली इसे इंस्टॉल कीजिए। ओके, ये लॉन्च हो गया। यहाँ पे आईपी एड्रेस आप देख सकते हो। तो सिंपली यहाँ पे आप आइकॉन देख सकते हैं remote mouse का। अगर ये आइकॉन यहाँ पे नहीं आ रहा है तो सिंपली यहाँ पे आप इस बार के अंदर जा सकते हैं, इसके अंदर आपको मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ से मैं तो सिंपली मैं इस पर क्लिक करके इसे ओपन करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आईपी एड्रेस है, या फिर आप शो क्यूआर कोड के ज़रिए इसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे सिंपली हम लोग स्टार्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, स्टार्ट, ओके, एंड यहाँ पे ऐड का साइन आपको दिख रहा होगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिए, कनेक्ट बाय आईपी, और यहाँ पे आप आईपी टाइप कीजिए तो 192, ओके, और सिंपली यहाँ पे येस पे क्लिक कीजिए और फाइनली आप यहाँ पे देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन आ गया कि आप कैसे कैसे क्या कर सकते हैं। टैप, अगर आप वन टैप करते हैं तो वो लेफ़्ट क्लिक होगा, वैसे ही डबल टैप राइट क्लिक होगा, और भी इंस्ट्रक्शन है यहाँ पे। Got it. अब आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ कि मैं यहाँ पे मेरा mouse जो है ना वो चल रहा है, आप टच देख सकते हैं यहाँ पे। फॉर एग्जांपल मैं इसे कट कर देता हूँ। तो अब बहुत ही आसानी के साथ आप इसे control कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो भी आपको देखना हो।
है ना, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा, आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। ये है हमारी कुछ और वीडियोस जिसे आप स्क्रीन के ऊपर क्लिक करके देख सकते हैं। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आती रहती हैं इस चैनल के ऊपर। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। खैर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।